नमस्कार, मेरे youtube चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे chittorgarh दुर्ग की जो प्रमुख विशेषताएं, उन विशेषताओं को लेकर के आज चर्चा करने वाले हैं। यह video काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है, आप लोग इस video के साथ में बने रहें। विशेषताओं में देखते हैं कि chittorgarh किला, इसके बारे में क्या कहा जाता है। chittorgarh किला राजपूताना गौरव और वीरता का प्रतीक है। क्या है? chittorgarh का जो किला है राजपूताना गौरव और वीरता का प्रतीक है। महाराणा प्रताप का गढ़, इसे किसको? chittorgarh जो दुर्ग है इसको महाराणा प्रताप का गढ़ तथा जौहर का गढ़ भी कहा जाता है। किसका? जौहर का गढ़, क्योंकि यहाँ तीन जौहर हुए हैं, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। यहाँ तीन जौहर हुए हैं। कितने जौहर हुए हैं? तीन जौहर हुए हैं, हम इस पे चर्चा करने वाले हैं अभी। मौर्य वंशीय राजा चित्रांगद मौर्य ने सातवीं शताब्दी में करवाया था किसका? chittorgarh दुर्ग का निर्माण। इतिहासकारों में बताया जाता है कि मौर्य वंशीय राजा था चित्रांगद मौर्य ने सातवीं शताब्दी में इसका निर्माण करवाया। अब यहाँ अगर हम तीन जौहर की बात करते हैं तो देखिए, प्रथम जो जौहर है, कौन सा? प्रथम जौहर, ये कब हुआ? ये हुआ तेरह सौ तीन ईस्वी में हुआ। ठीक है, प्रथम जौहर कब हुआ? तेरह सौ तीन ईस्वी में हुआ। और किसके शासनकाल में हुआ? तो ये हुआ किसके शासनकाल में हुआ? रावल, रावल रतन सिंह, रावल रतन सिंह के काल में प्रथम जौहर हुआ। कैसे हुआ कि अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय कौन? रानी पद्मनी। कौन? रानी, रानी पद्मनी। ठीक है, रानी पद्मनी रघुवंशी के नेतृत्व में तेरह सौ तीन ईस्वी में हुआ। जबकि दूसरा जो जौहर है, कौन सा? दूसरा, दूसरा जौहर ये हुआ गुजरात के शासक बहादुर शाह के आक्रमण के समय जब रानी कर्णवती ने तेरह हजार दासियों के साथ में दूसरा जौहर किया, लेकिन कब किया? पंद्रह सौ चौंतीस में। कब? पंद्रह सौ चौंतीस में। जबकि जो तीसरा जौहर था, कौन सा? तीसरा जौहर, ठीक है, तीसरा जौहर ये हुआ जब राणा उदय सिंह के शासन में अकबर के आक्रमण के समय सन पंद्रह सौ अड़सठ में। कब? सन पंद्रह सौ अड़सठ में। पत्ता सिसोदिया की पत्नी, किसकी? पत्ता सिसोदिया की पत्नी थी जिनका नाम है फूल, कंवर। क्या नाम है? फूल कंवर के नेतृत्व में हुआ। तो इस प्रकार से चित्तौड़गढ़ का जो Durg है, ये तीन जो जौहर हुए हैं उनका ये प्रत्यक्षदर्शी रहा है। अगली जो विशेषता है कि चित्तौड़गढ़ Durg के चित्तौड़ किले में स्थित विजय स्तंभ 1440-1448 के बीच में महाराणा कुंभा जो मेवाड़ के राजा थे द्वारा बनाया गया था। तो किसने बनाया विजय स्तंभ? महाराणा कुंभा ने। ठीक है, यह किसका प्रतीक है? यह जीत का प्रतिनिधि है। कौन? विजय स्तंभ। कौन है? विजय स्तंभ किसका प्रतिनिधि है? जीत का। ठीक है, और विजय स्तंभ किसने बनवाया? महाराणा महाराणा कुंभा ने। इनके बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं तो ध्यान रखिएगा, क्योंकि महाराणा कुंभा ने 1437 में महमूद खिलजी को हराया था। इसके वास्तुकार कौन है? राव जेता थे। कौन थे? राव जेता थे। देखिए अगली विशेषता में बात करते हैं, भारत का सबसे विशाल किला माना जाता है इसे। यह किला एक विश्व विरासत स्थल भी है। और चित्तौड़ के इस किले को कब 21 जून 2013 में यूनेस्को विश्व धरोहर घोषित किया गया था। अगली विशेषताओं में चित्तौड़गढ़ का जो Durg है राजस्थान का गौरव, किलों का सिरमौर भी कहलाता है। ये किस नदियों के संगम स्थल के समीप है चित्तौड़गढ़ का Durg? ये गंभीर व बेड़च नदियों के संगम स्थल के समीप है। तो कई बार इस पर प्रश्न पूछा जाता है कि जो चित्तौड़गढ़ का Durg है वो किन दो नदियों के संगम स्थल के समीप है? तो कौन कौन सी हैं? गंभीर व बेड़च नदियां हैं के संगम स्थल के समीप है। कौन सा Durg है? चित्तौड़ Durg. कौन सा? चित्तौड़ Durg. ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कहा जाता है कि अरावली पर्वतमाला में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है कौन? चित्तौड़गढ़ Durg. इसका उपनाम क्या है? चित्रकूट। क्या है उपनाम? चित्र चित्रकूट। नेक्स्ट है कि चित्तौड़गढ़ जो Durg है इसका जो आकार है वो व्हेल मछली के समान है। ठीक है, कई बार पूछा जाता है।
वेल मछली के समान है। इतिहास प्रसिद्ध तीन साकों हेतु प्रसिद्ध। इतिहास में तीन साकों के लिए कौन सा Durg प्रसिद्ध है? चित्तौड़गढ़ का Durg जो है तीन साकों के लिए प्रसिद्ध है। कब कब हुए? 1303 में, 1534 में और 1568 में। तीन साके जिस पे हमने पहले बात कर ली है। अलाउद्दीन अलाउद्दीन ने इसका नाम क्या रखा? खिजराबाद रखा था। तो कई बार इस पर प्रश्न पूछा जाता है कि किस Durg का नाम खिजराबाद रखा? चित्तौड़गढ़ Durg का। यहाँ राणा सज्जा व सिंहा का स्मारक भी है। जयमल राठौड़, वीर कला राठौड़ का यहाँ स्मारक भी है। पत्ता सिसोदिया का स्मारक, तो वो सारे के सारे स्मारक किसमें? इस किले में हैं। इसके अलावा नौ कोठा मकान या नवलखा भंडार, समिदेश्वर मंदिर, मीराबाई का मंदिर इस Durg में है। इनके अलावा अगर हम मंदिरों की बात करते हैं तो तुलजा भवानी, कालिका माता, सूर्य एवं सतविस देवी मंदिर इस Durg में स्थित हैं। श्रृंगार चोरी जो जैन मंदिर है, जैन कीर्ति स्तंभ, जैन कीर्ति स्तंभ सात मंजिला का है और आदिनाथ का स्मारक यहाँ इस Durg में स्थित है। भामाशाह की हवेली और हिंगलू आहड़ा के महल भी यहाँ हैं। फतेह प्रकाश महल जो राजकीय संग्रहालय है वर्तमान में। राज्य का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट, राज्य का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट दूसरा जैसलमेर का है और यह राज्य का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है, यानी जीवित किला। ठीक है, इसके लिए एक कहावत ह्यूज कैसन ने कही कि चित्तौड़ सुनसान परित्यक्त किले में विचरण करते समय मुझे ऐसा लगता है मानो मैं किसी भीमकाय जहाज की छत पर चल रहा हूँ। तो ये प्रश्न बिल्कुल बन सकता है, आपको ये आपको कोटेशन दे करके पूछ लिया जाए कि किसने कहा, तो ह्यूज कैसन ने कहा। तो इसी प्रकार के प्रश्नों के साथ में अगले video मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।